बॉलिवुड में एक बड़ा मशूर गाना है मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है आज ये गाना चंद विदेशी कलाकारों पर एन सटीक बैठता है नमस्कार मैं हूद नेश कौतम हमारे बेहत खास चो अड़ी में आप सब का स्वागत है अमेरिका में रहने वाली पॉप सिंगर कूछती हैं किसानों पर बातचीत क्यों नहीं हो रही है दुबई में रहने वाली अश्लील फिल्मों की नाईका मिया खलीफा को भी भारतिये किसानों की फिक्र है मगर क्यों? सवाल यही है आज हम ये जानेंगे कि रहाना और मिया खलीफा के अलावा कौन से कलाकार हैं जिनकी एंट्री अंदोलन में हो चुकी है और कहीं है कोई साजिश तो नहीं आज आपको एक वीडियो भी दिखाएंगे जिसमें एक खालिस्तानी समर्थक रहाना को अपना सबसे अच्छा साथी बताएगा साथी बात होगी बीजेपी और कॉंग्रेस के जुबानी जंग की भी ये सबसे एहम बाते हैं आज किसानों के संदर्ब में कि वो कौन से लोग हैं जो मान ना मान मैं तेरा महमान होने पर आमादा है लेकिन सबसे पहले एहम ख़बर देखिए सोशल मीडिया पर छाया किसान अंदोलन विदेशी कलाकारों ने अंदोलन का किया समर्थन पौप सिंगर रिहाना के ट्वीट से मची खल्बली रिहाना के ट्वीट पर विदेश मंत्रालाय ने दिया जवाब बगैर सोचे, समझे और जाने ना करें कमेंड कहा मिनिस्ट्री आफ एक्स्टरनल अफेर्स ने रिहाना बैर्बर्डोस की रहने वाली हैं, असल में ये वेस्ट इंडियन हैं, लेकिन अब अमेरिका की नागरिकता इनको हासिल हो चुकी है अमेरिका में अपने गानों की वज़े से बहुत पॉपुलर हैं, पॉपुलर इतनी की 90 फीस्दी अल्बम्स इनके हिट हैं लेकिन क्या इस बात से इनको लाइसिंस मिल जाता है किसी दूसरे देश के मामले में टांग अडाने का और जैसे ही रिहाना ने ये कहा फिर ये निगाह गई लोगों की और किसने किसने कहा है तो इसमें एक वो भी था जो रिहाना का समर्थक है लेकिन खालिस्तानी समर्थक भी है और वो कैनड़ा का एक सांसत भी है हमारे साथ जुड़ रहे हैं खास महमान उनसे समझे की कोशिस करेंगे ये संयोग है या जान बूच कर किया जा रहा है एक प्रयोग है एकबाल सिंग लालपुरा हैं हमारे साथ प्रवक्ता हैं भारतिय जनता पार्टी की तरफ से जोड़ रहे हैं आदिल सिंग बोपाराई हमारे साथ जोड़ रहे हैं प्रवक्ता हैं कॉंग्रेस के आतुल अंजान हमारे साथ चर्चा का हिस्सा हैं CPI की तरफ से सतीश, प्रकाश, राजनीतिक विशलेशक हैं और हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं, कृष्ण बीर, चौधरी, अध्यक्ष हैं, भारतिये किसान समाज के, वो भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं, सभी महमानों का तहे दिल से स्वागत करता हूं और प्रकाश को आगे बढ़ाने से पहले आपको कुछ इंफरमेशन दे देता हूं, जब यह हुआ कि रहाना एक अमेरिकी पॉप सेंसेशन, रॉक स्टार एक ट्वीट कर रही हैं किसानों के संदर में, तो लोगों की निगाह गई, किसने कहा है, क्या कहा है, हिंदुस्तान में रहाना नाम हाउस होल्ड नेम हो ऐसा नहीं है, लेकिन इस नाम से अपरिचित हों लोग यहां बहुत ज्यादा ऐसा भी नहीं है, अब उन्होंने जब ट्वीट किया, किसानों के संदर में तो लोगों ने कहा, इनका क्या इंटरेस्ट है, क्या स्टेक है, बहरहाल अभी हाल में वो विदेशी सेलेबिरिटीज, समस्या ये है कि सेलेब्स में अब शुमार उनका भी होता है, जो अश्लील फिल्मों में काम करने की वज़े से जानी जाती है, लेकिन क्योंकि ये नेगेटिव पॉपुलेरिटी भी आजकल एक पॉपुलेरिटी है, लेहाजा इनको भी सेलेब्स की शेड़ी में डाल दिया जाता है, रिहाना पॉप स्टार है, मिया खलीफा पॉण्ट स्टार है और ग्रेटा थनबर्ग पर्यावरन के लिए काम करने वाली कारे करता है, इन तीनों ने ही किसानों के संदर्भ में, किसान आंदोलन के समर्थन में अपनी आवाज बलं की है, इन्होंने क्या क्या कहा है, ये देखेंगे हम, लेकिन फिर ये समझेंगे कि भारत के भीतर के एक मसले पर इनका क्या काम है, क्यों ये एक ऐसे मुद्दे पर अपनी राये प्रकट करना चाह रही हैं, जिसमें ये किसी भी तरीके से स्टेक होलडर नहीं है, क्या ये किसी के इशारे पर किया जा रहा काम है ये क्यों कह रहा हूँ मैं क्योंकि इस बारे में भी कुछ पुखता सुबूत मिले हैं जो ये इशारा करते हैं कि लिंकेजिस हैं ऐसा नहीं है कि ये सब कुछ हवा में ही है अलाकि वो linkages की वज़े से उन्होंने ऐसा कहा है ये स्थापित होना बाकी है सबसे पहले लेकिन मैं ये समझना चाहूँगा ये कौन है और इनका कहा जाना, इनका इस मुद्दे पर राय व्यक्त करना क्या ये माना जाए कि कोई भी कह सकता है आज globally connected world है किसी भी मुद्दे पर कोई भी राय व्यक्त कर सकता है लेहाजा इसको भी ऐसे ही देखा जाना चाहिए अतुलंजान शुरूआत आपसे दिखे दिनिश गोतम जी मैं बहस में आपसे एक पहले निवेदन कर दूँ सारे देश के किसानों की तरफ से और टीवी नाइन से बहुत हाथ जोड़कर निवेदन करता हूँ कि लोकतंत की बात आप बहुत करते हैं जरा ये बताईए ये कांटे क्यों डाले गए ये कील सडकों पर क्यों बिठाई गई ये इत्ते इते गड़े क्यों खोले गए एक सो साथ लोग मर गए मैं जानता हूँ आपका एजंडा कोई और हो सकता है लेकिन मेरा भी एजंडा रखने दीजिए और फिर मैं आपसे चप्र कुछते हूँ आप उस पर राज जाहिर कीजिए ना आप जो कहना चाहते है उसके साथ शुरुखार रहे हैं सर बोले बोले दूँगा उसी का जबाब दूँगा उसी का जबाब दूँगा उसी सवाल का जबाब दूँगा बोलिया आवाज ने रहे अच्छा सवाल आप से दोबारा पूछों आप यह कह रहे है सवाल यह है सर कि बाहर का कोई रॉक स्टार, कोई एक पॉर्ण स्टार और कहीं एक सोशल एक्टिविस्ट जो बाहर काम करती है वो इस मुद्दे पर राय जाहिर करती है तो इसको आप कैसे देखते हैं आज आपने शुरुआत में ही कही दिनेश जी कि दुनिया आज इतनी globally interconnected हो गई है information technology से कोई किसी से छुपा नहीं है अगर राहुल गांधी विदेशों में जाकर के इन तत्तों से मिलते हैं तो भारत की रौ सरकार के रौ के department को उनके खिलाफ देश विरोधी मुकदमा दर्ज करना चाहिए जहां तक इन लोग का सवाल है जब IMF और World Bank और Moody's भारत की आर्थिक विवस्था पर जब गाना गाता है तब हम लोग बड़े खुश होते हैं और जब वो हमारी negative बात करते हैं तब हम सर्वे में economic सर्वे में कहते हैं कि इन international agencies को भारत के आंतरिक मामलों में नहीं जाना चाहिए यह दोहरे मापदर्ण नहीं हो सकते हैं एक बात आपको बताओं जब हम क्योटो जैसा शहर बनारस को बनाना चाहते हैं परियावरन भी सारे देश में तरह तरह की दुनिया लेकर पहला round मैं बाकी महमानों के पास चलते हैं भारतिये जनता पार्टी से इसका जवाब लेते हैं हमारे साथ सिंग साब जुड़े हुए तो कश्मीर में दिये जाने वाले किसी उपदेश को वो स्वीकार कर लेंगे क्या ट्विटर पर कोई बाहर का आदमी इस तरीके के मामलों में अगर उपदेश देने लगेगा तो स्वीकार यह होगा इन लोगों को किसान के मुद्दों पर किसान की प्रॉब्लम्स किसान के लॉस पता है क्या लेकिन सिंग साब आपत्ती क्यों है आपत्ती इसलिए है हमें के देश्ट की एक्टा और अखंडता यह सबसे बड़ा हमारा धर्म है इसको बरकरा लगता किसान हमारे भाई हैं साथी हैं उनकी कुछ समस्याएं हैं जिनका हल होना चाहिए और उस हल के लिए सरकार बातचीत कर रही है लेकिन हमारे देश के अंदरूनी मामलात में कोई आदमी दखल दे यह कभी बरदाशनी होगा भारत कभी किसी के बिदेशी जो दूसरे लोग हैं उनके आंतरिक बावलों में डखल अदाजी नहीं करता आपने केवर यह नाम लिए हैं आपने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया आपने चीन का नाम लिए लिया किस तरह से वो लोगों को बहकाने में लगे हुई हैं मैं अपने भाणियों से हाथ चोड़के बिलती करता हूँ ये बताएं कि भारत की एकता अखंड़ता के लिए हम एकटे हैं या इसमें भी राजनीती करनी है एकता अखंड़ता को खत्रा है क्या और क्या ये दुश्मन मुलकों की तरफ से उकसावे की वजह से ये स्टेटमें किसानों को आतंखवादी कहती है मैं जानना चाहता हूँ टीवी नाइन से और लालपुरा साब से आपको आपती है जब किसानों को एक बॉलीवोड की आक्टरेस आतंखवादी कहती है मुझे आपती है कॉंग्रेस पार्टी को आपती है देश की जनता को आपती है जहां त एक अमेरिकी पॉप स्टार बताएगी क्या कंगनर और नौथ हिंदुस्तानी है हिंदुस्तानियों में कौन क्या कह रहा उस पर आ जाएंगे लेकिन बाहर से आपको ये नसीहत दें आपको मंजूर है देखे गौतम जी अगर आपने कॉंग्रेस पार्टी को बुलाया है तो तोकिये ना मैं आपकी स्क्रिप्ट के हिसाब से नहीं चलूँगा नहीं मैंने आपसे एक सवाल किया है मैं आपको कोई स्क्रिप्ट नहीं पकड़ा रहा है अगर आपको ऐसा जाहिए तो मैं आपका डिवेट छोड़के केती हैं उनको लानत पर मेरे मुंने है कि उनको लानत आनी चाहिए अपने पर बड़ेश तोर से आज कहना चाहता हूं जो आपकी अगर आगर की अगर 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 उप्ड़ेट नहीं होसकता ऐसे देबेट नहीं हो सकता। अगर के लाना शरम करिए लालपुरा साहब शरम करिए किसान को अर्शनकवादी कहा जा रहा है और आप खापिया मार रहे हो। आपको देशरम आनी चाहिए। सिंग साब सिंग साब इस तरीके में किसी की आवाज नहीं जाएगी आप दोनों से अनुरोध है मेरा एक सवाल आदिल वोपार आईजी से है वोपार आईजी मुझे बताईए विदेश में रहने वाली पॉर्न स्टार भी अगर रियाक्ट करने लगेगी मुद्दे पर हमको ऐसी यह मनदोर होगा क्या विश्य ये तहैं नहीं जो रहाना कैती है वो विश्य जादा जूरी है कि जो किसान की स्थिती है वो विशेजादा जरूरी मैं समझ सकता हूँ आप प्रेशर है मैं विशे को लेकर तो सवाल उखाई नहीं रहा हूँ मैं जो स्टेक ओल्डर है वो किसान है किसान को लेकर ये रूल बने मेरे सवाल का घुमा कर जवाब मत दीजिए जहर ना चाहते हैं यही कारण है कि आज भाजपा से और मीडिया से किसान का विश्वास उठ चुका है यही तो कारण है सुर्जेवाला जी के ट्वीट में रिहाना का मेंशन नजर क्यों आता है बोपाराई जी जो मैं कह रहा हूँ वो आवाज आ रही है क्या आपको जब आपको आभाज आने लगेगी तो एक बार फिर से पूछूँगा कि सुर्जेवाला जी के ट्वीट में रिहाना का दिक्र क्यों है सतीज प्रकास जी के बास जाता हूँ परियावरन के लिए उसकी जो उपिनियन है, पुरी दुनिया ने उसका सम्मान किया, अगर कोई पौन स्टार है या कोई दूसरा स्टार है, अगर वो कुछ कहता है, कि कला की कोई सीमा नहीं होती है, राजनिती की सीमा होती है, और आपको यह भी मानना पड़ेगा, कि हमारे सीमा नहीं होती है, नहीं पर मोधी जी ने क्रम का जाकर के अमेरिका में परचार किया है, इसकी कोई जरुत नहीं थी, वो भी गिलता, लेकि देके दो चीजे हैं, कि अगर वो यूए की यही पौन स्टार, अगर बीजेपी के परचार में निगलती है, और मोधी जी के करेगी, क्योंकि तमाम ऐसी भारत की फिल्म दुनिया की इंडिस्टी में ऐसी अभिनेतियों को मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हैं, वो तमाम टीवी डिवेट में, जिनके ओपर सवाल है, वो भी जेपी के अपर सवाल है, आप मॉलिक प्रस में नहीं समझ रहे हैं, हि उस्तान में रहने वाला कोई एक्टर या एक्ट्रेस, और बाहर काम करने वाला कोई सेलिब्रिटी, क्या आप एक ही तरा जुमें इनको रखेंगे? किसान और सरकार के भीज में किसी को नहीं आना चाहिए कोई को नहीं आना चाहिए लेकिन जाच ये भी हो है पिर कोई करके आप ब्लैंकेट स्टेट्मेंट मत दीजे अभी जो मेरा सवाल है उस पर जबाब दीजे मैं इस पर भी आ जाऊंगा कि Celebrities in Common जो दूसरे ख्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, उनको इसमें दखल देना चाहेगा नहीं, सतीश प्रकास जी, एक सगेंड मेरी बात सुनिए, प्लीज, सतीश प्रकास जी, इनको भी आवाज नहीं जा रही है, ये जरा मैं आप पढ़के सुना दूँ पहले बोपाराई जी को, बोपाराई जी, नाराज मत होईएगा, और ये मत सोचेगा, मैं कोई एजेंडा सेट कर रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, जो है, यहाँ पर लिखा हुआ है, रहाना लिखती है, वाइंट वी टॉकिंग बाउट इस, और रंदीप सिंग सुर्जेवाला ल जागिएगा, फिर मेरे उपर गुस्ता मत उतारिएगा, प्लीज, नई, ने, गुस्ता क्यों उतारेंगे, भाई साहब, आप मीडिया की हालत देखी लई है, जो कि साहर कह रहे हैं, आप मीडिया पे अगर बोलना चाहते हैं, तो बताईए, एक देड़ मिनट मैं दर्शको जब आइना दिखा रहा हूं तो भाग रहे हैं, आइना मैंने दिखाया है, उसका जवाब कौन देखा, और बोलिए इसको करीब कराके और जूम कराके दिखाओं क्या आपको, सुर्जेवाला जी का ट्वीट, अगर मुझे बोलने का समय देना चाहते हैं, तो दीजे नहीं चौधरी साब, एक बार फिर से इनके पास साइबी इसका जवाब देने के लिए तैयार हूं, लेकिन तब तक मैं आपके पास आता हूं, कौन बोलेगा एक मुझे पर ये कैसे पैह होगा, सबको आजादी है, फ्री फॉल आल है क्या, क्रिश्नबीर चौधरी ये तो इम्रान खान को जपी डालने वाले लोग है, ये तरहां मुझे पे आएंगे, ये तो मुझे पे आने वाले नहीं है, ये तो यासीन मलिक का हाथ मिलाने वाले लोग है, कौन्गरे से आप ये आशा करते हो, कि ये इस देश की एक्टा और खक्ता के लिए काम दरेगा और रंडीब सिंग सुर्जेवाला कहते हैं कि यहां पर क्योंकि आटोक्रेसी वो डिमोक्रेसी पर हावी है इसलिए ऐसा हो रहा है वो भी आर्टिस्ट था वो गायक था उसको देखिए अभी तो उसको पुलिस ढूंड रही है अब ये सब क्या कराना चाहते हैं आखिर देश के राजनितिक दलों की सोच को कहां चले कहां गया इनका इनकी सोच कितनी छोटी हो गई है आप में क्या कमी है क्या आप खुद चर्चा में भाग लीजिए आप देश के किसानों के तमाम मुद्दों पे बात करिए लेकिन इस तरीके से विदेशियों का क्या मतल अब है और वो भी पॉर्न आर्टिस्ट जैते ये शरम की बात है भारत के अब से बड़ी बात तो यह है कि जिस मीडिया को कोसा जाता है उसी के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके बात भी कही जाती है और फिर मीडिया के उपर प्रवचन देने के लिए एक मिनट का टाइम अ और कहा किया है उन्होंने आखिर हम इस बारे में बात क्यों नहीं कर रहा है कौन कह रहा है रिहाना पॉप सिंगर वेस्ट इंडीस की पहले आप अपने facts को सही कर लीजिए, कुछ भी comment करने से पहले अपने facts को चेक कीजिए और मामले की पूरी जानकारी होनी जरूरी होती है, दरसल ये बहुत soft stand है हिंदुस्तान की तरफ से, कहा ये भी जा सकता था कि आप हैं कौन, और आप इस बारे में कुछ कहने के लिए अ इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि किसान नहीं है वो आतंकवादी हैं, इस बारे में आपकी राय अलग हो सकती है कि वो कौन है, क्या किसी ने भी वो लोग जो किसान आंदोलन से जुड़े हुए हैं, उनमें से किसी ने भी कहा कि लाल किले में जो हुआ, वो जायस था, जाहि वो किसान थे जिन्होंने वो किया जाहिर है नहीं थे बैरहाल अब इसको लेकर आगे ये कहा गया है कि तुम मूर्ख बनकर चुपचाप बैठो क्योंकि हम तुम्हारी तरह अपने देश को बेच नहीं रहे हैं कंगना का यहां पर गुस्टा है और गुस्टा इसलिए है क्योंकि एक हिंदुस्तानी जब यह देखता है कि बाहर से कोई राय व्यक्त कर रहा है तो उसको यह बुरा लगता है वो यह कहता है आप अपने देश को बेच रहे हो बचा रहे हो यह आपका मुद्दा है आप अप blanket statement दिया गया कि celebrities तो चलिए इन celebrities की भी बात कर लेते हैं यहां कुछ celebrities ऐसे हैं जो हिंदुस्तानी रुपहले परदे के नायक हैं उन्होंने इस बारे में किसानों के समर्थन में बात कहिए क्या किसी ने कभी उनको रोका है टोका है क्या कभी सरकार की तरफ से कहा गया है कि आप ऐसा मत कहिएगा जाहिर है यह फर्क है लेकिन दिखाईए यहां पर यह देखिए इन्होंने क्या कहा है धरमेंद्र ने कहा कि आज किसानों की जो बात है वो कुबूल हो जाए मैं दिल से अरदास करता हूँ कि हर एक नेक रूह जो है वो खोश हो जाएगी हलाकि उनकी अपनी पत्नी हेमा मालीनी इस बारे में दूसरी राय रखती है स्वरा भासकर हमेशा आप अपनी टिपडियों के लिए जानी जाती है और एक बार फिर से उन्होंने इस मुद्दे पर भी अपनी राय रखी जो की सरकार के खिलाफ और किसानों के समर्थन में थी ठीक है हिंदुस्तानी है तापसी पन्नू इन्होंने भी ट्वीट कर दिया था जिसमें आपको याद होगा दिखाया था एक तरफ पुष्प वर्षा हो रही है ट्रेक्टर लेकर जा रहे हैं लोगों पर दूसरी तरफ लाठी ऊपर के हुए पुलीस दिखाई दे रही है उन्होंने कहा कि देखिए एक ही दिन की दो तस्वीरें दिखा रही है कि किसानों को लेकर क्या सोच है इस देश में आजय देवगन ने कहा डोंट फॉल्फ प्रोपगेंडा अगेंस इंडिया और इंडियन पॉलिसीज इट्स इंपॉर्ट त इस आर विदाउट अनी इन-फाइटिंग सुनील शेटी ने भी एई का कि पहले जानकारियां तो पूरी ले लीजिए एक ताक अपूर लेट स्टेंड उनाइट अगेंस अगेंस आट प्रोपगेंडा तोगेदर वी कैन और वी विल आकशाए कुमार कह रहा है फार्मस कुल मिल आकर ये तमाम वो लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि किसानों से हमारा कोई बाहर नहीं लेकिन किसी एक मुद्दे को पहले पूरी गहराई से समझतो लो उसके बाद उस बारे में बात कर लेना कैलाश खेर ने भी यही कहा है इसको जायस ठहराने वाले उन लोगों को जिनके कुछ और एजेंडे हो सकते हैं मसलन मैं भी आपको कुछ देर में बताऊंगा कि रिहाना का लिंकेज एक ऐसे व्यक्ति से है जिसको खालिस्तानी समर्थक देश को बांटने का मनसूबा रखने वाला कहा जाता है उस पर आऊं लेकिन इससे पहले एक बार फिर से अपने महमानों की तरफ चलता हूँ सेलिब्रिटीज ने इसने इसमें तमाम समय में तमाम कुछ कहा है आतुल अंजान साहब लेकिन सरकार की तरफ से कभी कोई टीका टिपड़ी नहीं हुई जिसको जो मन है वो कह रहा है उसमें प्रो वाले भी हैं अगेंस्ट वाले हैं सवाल यह है कि जब कोई विदेशी कुछ कहेगा तो एतराज होगा और एतराज हम सब को होना चाहिए कि हमारा मुद्दा है इसको हम सुलट लेंगे आप मत बोली देखे अप दिनेज जी अलग अलग दिश्टिकोन है देखने का आप सेलिबरिटीज और पॉर्ण स्टार पॉर्ण स्टार बहुत कर रहे न यह वो शक्स है जिसने भारत की एक पॉर्ण स्टार फिल्म एक्टर्स के खिलाब बोला था उसके विज्ञापन के खिलाब सारे टेलिवीजन चैनल मेरे खिलाब खड़े हो गए थे क्योंकि जिसका वो विज्ञापन कर रही थी वो हर पांच मिनट दस मिनट बाद विज्ञापन आते थे मैं सनी लियोनी की बात कर रहा हूं और मैंने उन विज्ञापनों को बंद कराया था तेरे पर कितना प्रिशर है कौन पॉर्ण है कौन नहीं है मैं इस बात की आपकी बात का समर्था कूँ कि भारत के मामले में भारत के ही लोग बात करें तो ठीक है लेकिन क्या करें वो युनाइटेड नेशन में मैनमार का सवाल उढ़ियाएगा तो क्या भारत करेगा भारत तो सपोर्ट करेगा ना कि मैनमार में जो गलत हुआ है आं समय पर मूदी और World Bank जब मूदी जी की तारीफ करता है तब खूब चर्चा होती है अब आजकल क्रिटिसाइज किया है सब क्या कह रहे है किसमें Economic Survey में कह रहे है कि विदेशी rating company हमारे आंतरिक मामले में बोल रही है जब आपका जिन्द तो ये गाना बंद किजिए कि हो तुमको जो पसंद वही बात करेंगे तुम दिन को रात कहो रात कहेंगे तुम दिन को रात कहेंगे इस बात को लेकर सुनना पड़ेगा सुनना पड़ेगा क्या United Nations में कही गई बात और यहां रिहाना की और मिया खलीफा की तरफ से कही हुई बात एक ही जैसी है बस सवाल यह है कि क्या आपको पसंद आ रहा है क्या नहीं दिनेशी ऐसा है कि अमेरिका का प्रेजिजेंट या उनका फॉर्ण मजिस्ट क्या कह रहा है कोई उसकी स्टेट्मेंट है अगर यूएनो में कोई स्टेट्मेंट दी जाएगी तो भारत की तरफ से दी जाएगी भारत का विदेश मंतरी उसको हक है बात कहने का लेकिन कोई पॉर्ण स्टार कोई दूसरा बात करे उसको क्या हक है ऐसी बाते करनी का दूसे देश के बारे में UNO में किस ने कहा, क्या कहा ये भी तर्चा का बिशा होना चाहिए बात ये है किसान हमारे भाई हैं हम उन से बात्चीर कर रहे हैं किसान के कंदे पे रखके कभी तो ये कहा जाता है कि हम लाशे मिशा देंगे कभी ये कहा जाता है कि ये गर्बन पैदा करेंगे कहता कौन है कॉंगरस का MP रबनीत सिंग बिटू और उसी रबनीत सिंग बिटू की पिटाई होती है कुलवीर जीरा MLA की पिटाई होती है कॉंगरस में इतना दम नहीं कि बोल सके Congress President Congress का Chief Minister एक शवद अपने MP के बारे में नी बोलता और MP का भाई कहता है कि Agitation हम करा रहे हैं ये किसके कंदे पे रखे चला रहे हो कभी तो तुम उनको अतंकबादी बोलते हो Captain कहता है वहाँ हलात खराब हो जाएंगे चीन और Pakistan इंट्रफियर करेगा ये Captain साब क्या हमारा आंतरिक मामला है Hollywood से कौन क्या कहता है हमें कोई मतलब नहीं है राहूल गान्दी ने कहा है ध्यान दीजिएगा Hollywood Celebrities की बातों में रुची नहीं है राहूल गान्दी ने कहा आज प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान उन्हों ये बात कही है, सुनिए उन्होंने क्या कहा है ये हमारा इंटर्नल मैटर है, ये किसानों का मैटर है, बात क्लियर है बोपर आई जी अप जबाब देंगे आप इस पर, अगर उचित समझें तो अगर 60 सेकिंड का समय देंगे और टोकिंगे नहीं तो जरूर जवाब दूँगा भाई साब और आवाज दबाएंगे नहीं बशरते कि आप मेरे सवाल का जवाब दे रहे हैं हो सर पहली बात तो मैं आपको ये आपकी पूसरा जूर्ज खलीफा हैं आप अपी की सवाल का जवाब करें हम इधर दर नहीं देर आपको थीम है कि किसपर हम विशाया किसरे पर आज बात करने वाले हैं अगर आम पर बात होने वाली और हीमली नहीं को बुर्ज खलीफा होने का ये गुमान होता क्या क्या 우리는 अब हमारा ये नियम है कि बाकी लोगों को आधियो डाउन रखेंगे तो गर्पयार डाउन रखेंगे अभी बोपराई साब कह रहे हैं उनको सुनते हैं कहिए बोपराई पहली बात गौतम साहब आपकी प्रशंसा करना चाहता हूं मेरा ये मानना है कि आपने लालपुरा साफ से ज़ादा एक भाजपा के प्रवक्ता में अपनी भूमे का निवाई है पहली बाद दूसरी बाद जो रिहाना ने कहा है या मिया खिलीफा ने कहा है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है मुझे इस चीज़ से मतलब है कि 180 किसानों ने अपनी शहादत दिया था मैं अभी डिवेट छोड़के चले जाऊँगा अब 60 सेकंड का समय तक नहीं देना चाहते हैं चाहिए और 60 सेकंड लीजे चलिए नाराज में प्रिक्राइब और 60 सेकंड लीजे बोलिए भोलिए ठन्यवाद बोलिए शायद आपकी कोई मजबूरी है कि आप जो किसानों का दिहान थो रहा है उस पर चर्चा नहीं करना चाहते कोई मजबूरी होगी आपकी कोई मजबूरी नहीं है अब आप मुझे आप मुझे बओने का समय नहीं दे अगर आप अगर यह कह रहे है कि एक नट तक मैं कुछ भी बोलूगा आप मत बोलिये तो आप बोलिये और यहाँ पर आप बोपर आई जी कुछ भी बोलेंगे हो मेरे तीसरी बात, किसानों पर सिंगू बॉर्डर पर 28 तारीक को भाजपा के गुंडों ने आके किसानों पर आकरमन किया। आज किसान अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा है गौतम जी, अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा है। बिजली ब्लॉक की जा रही है, आपको इस चीज़ से वहापती नहीं है। मैं आपको नवेदन कर रहा हूँ, लालपुरा साब से पूछ लीज़े, थोड़ी इंसान गया है। थाइंक्यू आपने अपनी बात के हूँ, अम मैं जरा इस पर लालपुरा साब से जवाब भी ले लेता हूँ, लालपुरा साब, आपको किसानों के दर्द से कोई मतलब नहीं है। गौतम जी, किसान हमारे भाई हैं, हमें अपने परवार के दर्द से क्यों दर्द रही होगा, इसलिए तो बार-बार बात कर रहे हैं, हमने तो अपोजिशन को कहा कि आईए पार्लिमेंट में आप 15 घंटे बात करते हैं, आप तो राश्रपती जी का भी आप बाई काट कर नहीं नहीं, प्रेशिडेंट सेट कर रहे हो, आपके गुंडों ने पत्फर बेके हैं किसानों पर लालपूरा जी, हमारा कोई गुंडा रही है, हम देश में आप लतीमा सुना रहे हैं, बोपर आई जी मुस्कुरा रहे हैं, बोपर आई जी को ये करून भी बता दी दिये ये पढ़ ले, और ऐसे हवा में बाते ना करे, ये लोग वो हैं, आरे आपके कहने पर कम सकम मुस्कुरा रहे हैं, मैंने तुन से सुर्जेवाला जी के बारे में पूछा, कि उन्होंने रिहाना को रीट्वीट करते हुए क्यों कहा है, उन्होंने इसका जवाब नहीं दिय मेरे उपर मेरे को लेकर क्या क्या कहा है, आपने सुना है, लेकिन अब क्रिश्नवीर जी के पास जाएं, क्रिश्नवीर जी क्यों उन लोगों को भाव दिया जाता है, जो इसमें स्टेक होल्डर सी नहीं है? जो इस तेक होल्डर है, बात तो सरकार उन ही से कर रही है, और इसलिए बारा बार बैठक हुई है, लेकिन समश्चा ये है, कि जिस तरीके से इस किसानों के अंदोलन के पीछे पूरी तरह राजनिती हावी हो रही थी, और वो राजनिती अब सामने खुल के आ गई है, और इसमें सबसे बड़ी समश्चा ये है, मैं पहले दिन से त्माम चर्चाओं में जराएं, मित्रों आग से मत के ये देखिए, राहूल गांधी ने स्टेंड लिया, राहूल गांधी से सवाल पूछा गया है, उन्होंने का I am not interested, कृष्ण वीर जी एक सेकंड, मेरी बात सुन वही मानते हैं जो कहते हैं राहूल गांधी, क्या भोपा राय वही मानते हैं जो राहूल गांधी कहते हैं, मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा है और भोपा राय जी, आपको याद करा दूँ के 2005 से बराबर किसानों के agriculture renewal पे काम कर रहे थे, UPA1 में भी, UPA2 में भी और NDA1 में भी, और NDA2 में भी, ये एक दिन का मामला नहीं है, जब कांग्रेस सत्ता में थी, तो बराबर विचॉलियों को हटा कर साफ करने के लिए एपी एमसी को खतम करने की बात के जी, रहूल और रिहाना पर एक साथ भारतिय जनतापटी का बार, रहूल और रहाना देश में लोगों को भड़का रहे है राहुल और रिहाना को बिल का पता ही नहीं है कहा संबित पात्रा ने किसान के कंदे पर बंदूक रखकर राहुल राजनीती कर रहे हैं राहुल गांधी पर बीजेपी का बहुत बड़ा आरोप राहुल चाहते हैं गोली चले लाशें बिछें संबित पात्रा ने कहा है सडकों पर लड़ाई हो यह चाहते थे कि गोली चले यह चाहते हैं कि लाश बिच जाए और इन लाशों पर बैठकर यह अपनी राजनीती चमकाएं और सवाल पुछे नरेंद्र मोदी जी से और इस सरकार से ना राहुल को मालूम है कुछ क्रिसी के बारे में ना रिहाना को मालूम है कुछ क्रिसी के बारे में पूछिए दोनों को यह रभी क्रॉप क्या होता है खरीप क्या होता है महात्मा गांधी पूरे विश्व के पूरे विश्व के लिए चालार को अलग कर दिया जाता है कैलिपॉर्णिया में उनके स्टेचू के धड़को तो कोई भी इन में से जो आज tweet कर रहे हैं जो इंटरनेशनल फिगर बने हुए हैं उन्में से किसी ने tweet किया तिसी ने ट्वीट नहीं किया कि तीन-चार लोग ट्वीट करेंगे उसी ट्वीट के आधार पर आप हिंदुस्तान के लोगतंत्र को तॉलेंगे राहुल जी रिहाना जी नहीं समझती है यह सब कम से कम आप सोचने और समझने की खिशमता रखी और राहूल गांधी ने खुद कोई ट्वीट रिहाना के संदर्म में नहीं किया है लेकिन लपेटे में इसलिए आ रहे हैं कियोंकि कुछ कॉंघ्रेसी इस पर बात करना नहीं करना चाहा है जो रंदीप सिंग सुर्जेवाला ने किया है लेकिन पहले सतीय जी आपके पास सियासत करें हम, हमारे घर के मुद्दे हैं, सियासत भी जरूरी है, आ रहा हूँ आपके पास अतुल नंजान जी देख रहा हूँ, सतीस जी से बहुत देर से बात चीत नहीं हुई है, आपका तो बुरिश खलीफा सुना है मैंने, मैं जरा इन से समझना चाहता हूँ, सतीस जी ये बताइए, हमारे घर के मुद्दे हम समझ सुलट लेंगे, क्यों हम एक स्वर में ये नहीं कहते हैं, कोई बाहरी इस पर कोई कुछ नहीं कहेगा, हमको सूट करता है हमारी सियासत को, तो हम उसको भी वेलकम करने लगते हैं, जो बाहर का है किसान के मुद्दे की बीच में, जान बूज करके उसमें कांग्रेस हैं, बीजेपी हैं, अगर यही विजेसी संस्थान, इनकी बढ़ाई करते हैं, तो उसको सुईकार कर लेते हैं, अभी एक साल पहले, ताइम जो मैगजीन है, उसका एक आटी किलाता है, जिसमें नेंदर मौदी जी की बुरा ही कर दी जाती है, और यह बीजेपी उसके ओपर पलेट वार करती है, उसके एक महिले बाद वही ताइम मैगजीन, अगर मौदी जी के तारीप में कुछ लिखती है, तो उसको यही पीजेपी सुरिकार कर लेती है, मेरा बादना यह है, कि देखो किसान और सतीस जी, सतीस जी, युनाइटेड नेशन, युनाइटेड नेशन, टाइम मैगजीन, और इधर मिया खलीफा, रिहाना, यह एनॉलिजी ठीक है, आप सुनिये, देखे, देखे, गोतम जी इस पे ब बात कर लेनी चाहिए, लिए पार्योके दबाओं में क्यों है, अरे इस देश में, आप अंडाटा का अपमान कर रहे हैं, एक ऐसे इसे इसान पान कर रहे हैं कि यह हो किसान था, जिसने बीजेपी को सहर से उठा कर गाउं तक हुचाया, इस इनी इस इसी देशानों ने पीजेपी के परदान मंत्री नहीं है, वो पूरे देश के परदान मंत्री है, इन किसानों के भी परदान मंत्री है, इनका ये राइट है। मेरे पूरे घर में काशकार है, पूरे घर में खेती करने वाले लोग है, क्या मैं किसानों से जुड़ा हुआ नहीं हूँ, क्या ठेके लेने वाले ही किसानों से जुड़े हुए है, किसानों के मुद्दे परबात, क्या उनको भी किसानों के साथ जुड़ा जाएगा जो लाल जो कहा आपूपन्य जिस में कोई दो राय नहीं कि हमारे देश की डिमोक्राइशन है वो जो कमजोर हो रही है और आप Day जो कहा जो ही जो कहा हो आप सुनिए पहले शरण देश्चे प्मुह PPP Simple खा गांदि है जो श्निए पहले राउल गांदी जोन के ये हमारा इंटर्नल मैटर है ये किसांगों का मैटर है बात क्लियर है बोलिये रहूल गांदी गलत है भारतिय जन्ता पार्टी और एक बहुत ही बड़ा पार्टी गलत है क्या जो देश की शवी बिदेश में करा कर रही है बाहर का कोई व्यक्ति इसमें दखल नहीं देगा घर का मामला है यह गोदी मीडिया ने नहीं कहा रहा है जवाब दीजिये ना जो सवाल पूचा वो इधर उधर अपने गुस्सा मत उतारिए गुस्सा नहीं उतार रहा मुझे दुख हो रहा है कैसे अनदाता को आतंकवादी कहा जा रहा है एक क्रिमिन गौन गांदी ने गलत कहा क्या यह बता एक्लगार्शacz बाहर के लोगों को हस तक्षझ की कोई जरूर्त नहीं है वो गलत कह रहे है क्या मीडिया को शर्मानी चाहें। यह यह मेरा चार्याप को सवाल सुना ही नहीं दे रहा लगता है अव्यक सम पाके गुंडे हैं और आप किसान की छवी को खराब कर रहे हैं पीजेपी के साधराल के आप उनकी राहूल गांधी कह रहे हैं क्या एक सिकंड फिर से सुनाई इनको नहीं सुनाई दे रहा है यह आखरी बार सुनाऊंगा और अगर सुनाई दे रहा है तो जवाब दीजिए और नहीं है जब आप तो फिर से गोधी मीडिया गोधी मीडिया एक माला लेकर और निकल जाईएगा एक सिकंड सुनाईए यह यह हमारा इंटर्नल मैटर है यह किसानों का मैटर है बात क्लियर है कोई उपिनियन नहीं है मेरा यह यह हमारा इंटर्नल मैटर है यह किसानों क का मेंटर है बात क्लियर है आप किस के साथ है सूर्जे वाला के साथ की राहूल गांदी के साथ मैं में देश के साथ हूँ और सूर्जे वाला सहाब राहूल गांदी गलत थे क्या आप लगां Okay अप कह रहे हैं आप जबाक के साथ रहे है'm जश्वडा घू कर Vergleich आपरएफिछे आप राहूर गांडी के कहे हुए के साथ नहीं है पोपर आए बहुत धन्यवाद सामने है लोगों के आपके कह देने से मैं कुछ नहीं हो जाऊँगा और मेरे कह देने से फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर